Everyone, welcome to the channel. I am Simran Sahni. So class twelfth वालों, आज पढ़ेंगे हम VISTAS बुक का फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है The Third Level. ये चैप्टर है बहुत ही अमेजिंग इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए, और चैप्टर नहीं है, मूवी की स्टोरी है जिसमें हो रहा है टाइम ट्रैवल, कुछ, अ, साइकोलॉजिकल थ्रिलर चैप्टर है ये, ठीक है। चलो शुरू करते हैं इस चैप्टर को। तो इस चैप्टर में हम ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के बारे में पढ़ने वाले हैं। Now what is a Grand Central Station? तो अमेरिका में है ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन, न्यूयॉर्क के अंदर है, और ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे बहुत सारी ट्रेनें न्यूयॉर्क से अलग-अलग जगहों तक ट्रेनें चलती हैं। बहुत सारे लोग डेली बेसिस पे न्यूयॉर्क के अंदर इस ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन की यूज़ करते हैं, just like in Mumbai we use the Mumbai station, ठीक है। तो अब होता क्या है, एक आदमी है, उसका नाम है चार्ली, इकतीस साल का है वो, रोज ऑफिस जाता है, ऑफिस से घर आता है और यही उसका दिनचर्या है। अब एक दिन उसके साथ क्या होता है कि वो पहुंच जाता है इस ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के Third Level पे। वैसे अगर मैं आपको बताऊं तो ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के दो ही लेवल है, वन एंड टू, बट पता नहीं कैसे, कहा ना टाइम ट्रैवल है, साइकोलॉजिकल थ्रिलर है, ये पहुंच जाता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के Third Level पे। तभी आपके चैप्टर का नाम है The Third Level. तो चलो जानते हैं कैसे पहुंचा, कहां से पहुंचा, क्यों पहुंचा हमारे चार्ली भैया Third Level पे। So let's start with the chapter. तो जैसे ही चैप्टर शुरू होता है, चार्ली कहता है कि अमेरिका के प्रेसिडेंट, रेलवे के प्रेसिडेंट, हर कोई प्रेसिडेंट जो है कसम खा के टाइम टेबल्स की, वो जो ट्रेन के टाइम टेबल होते हैं ना, इतने बजे ट्रेन आएगी, इतने बजे ट्रेन आएगी, इतने बजे ट्रेन आएगी, हर कोई टाइम टेबल्स की कसम खा के ये कहेगा कि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के सिर्फ दो ही लेवल है, बट मैं नहीं कहूँगा क्योंकि मैं Third Level पे गया हूँ और मैं Third Level को जी के आया हूँ। और फिर पॉज लेता है और कहता है कि अगर तुम्हें मेरी बात पे यकीन ना हो तो मुझे पागल समझ रहे हो कि भाई मैं तीन लेवल हूँ कह रहा हूँ। पता है ये न्यूयॉर्क वालों के लिए क्या बात होगी, अब हमने तो देखा नहीं है ना ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन, पता तो हम इतना समझ नहीं पा रहे। मतलब तुम समझ लो एक आम आदमी के लिए ये हो गया कि उसके घर में है, समझ लो आप उसके घर में दो मंजिल है और वो अपने घर वालों को कह रहा है अरे मैं तो अभी तीसरी मंजिल से पानी लेकर आया हूँ, तीसरी मंजिल पे मेरा कमरा है, तो कोई पागल समझेगा ना उसको कि भाई हमारे घर में दो मंजिल है तो तीन क्या कह रहा है। तो इसके साथ भी ऐसा ही होता है, ये सबको कहता रहता है कि मैं ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन की Third Level पे गया हूँ, Third Level पे गया हूँ, तो सब इसे पागल समझ रहे थे। और कहता है तुम मुझे पागल मत समझो, मैंने ना अपना इलाज कराने के लिए मैं साइकेट्रिस्ट पे गया हूँ, मैंने उससे एडवाइस ले ली है, मैं गया साइकेट्रिस्ट के पास, मेरी वाइफ भी गई थी, मेरी वाइफ का नाम है लूजिया, तो ये सेकेंड मेन करेक्टर है चैप्टर की लूजिया। कह रहा हम दोनों गए साइकेट्रिस्ट के पास, वो ना मेरा दोस्त है साइकेट्रिस्ट, तो उसने मुझे बताया कि भाई ये जो तू Third Level पे गया है, this is waking dream wish fulfilment. Waking dream यानी कि खुली आंखों से सपना देख के तूने अपनी विश फुलफिल करी है। तो वो उससे पूछता है कि यार ऐसा क्यों हुआ, मैं Third Level पे ही क्यों गया, कोई और सपना आ जाता, मैं किसी से सेलिब्रिटी से मिल गया, ये वो फलाना ठमकाना, यही सपना क्यों आया कि मैं Third Level पे गया हूँ। तो कह रहा है ये ना ऐसा हुआ है इसलिए क्योंकि तू ना अब रियलिटी से बहुत परेशान है, ये जो इस भाई बहुत पुराना ज़माना है, ये, ये तब दुनिया से परेशान हो चुका था, यहाँ तो हम अब परेशान होते हैं ना क्या यार हर कोई यही चलता रहता है, हर आजकल की दुनिया कितनी ख़राब हो गई है। हम लोग कहते हैं ना ये उस ज़माने में, ये वो बहुत पुरानी नाइनटीन नाइनटीन हंड्रेड के आसपास का टाइम है, ये उस ज़माने में ये परेशान था, दो वर्ल्ड वॉर हो चुके थे उसके बाद की बात है ये, ठीक है, नाइनटीन फोर्टीज़ के बाद की बात होगी जहाँ पे ये चार्ली परेशान है अपनी लाइफ से। तो ये कह रहा है, उसका साइकेट्रिस्ट फ्रेंड कहता है भाई तू अपनी लाइफ से ना थोड़ा परेशान हो चुका है, इसलिए तूने अपनी मनगढ़ंत कहानी बनाई है लाइफ से भागने के लिए कि तू एक नए स्टेशन पे गया है। तो उसकी वाइफ गुस्सा हो जाती है, कहती है अच्छा जी लाइफ से परेशान है ये, क्योंकि वह भैया अच्छा खासा मैरिड कपल है वो। तो साइकेट्रिस्ट कहते हैं नहीं नहीं भाभी जी आपकी कोई गलती नहीं है, ये अपनी लाइफ से परेशान है, रोज़ ऑफिस जाना आना, वॉर, फियर, वरी, टेंशन, पैसा कमाना, इस आम ज़िंदगी से परेशान हो गया आपका हस्बैंड चार्ली, और इसलिए ये चला गया Third Level पे। इनफैक्ट ये जो स्टैम्प कलेक्ट करता है ना, अब स्टैम्प्स कलेक्ट करने की हॉबीज़ होती है बहुत लोगों की, पहले ज़माने में बहुत ज़्यादा लोग स्टैम्प कलेक्ट करते थे, ये भी इसका टेम्प्रेरी रेफ्यूज है रियलिटी से, रियलिटी से भागने के लिए स्टैम्प भी इकट्ठे करता है। तो चार्ली उसकी बात सुन के घर पे आ जाता है, बट हमें बताता है, कहता है ये मैं नहीं मानता इसकी बात को कि मैं कोई पागल हो गया हूँ, मुझे रियलिटी से भागना है, और मेरा स्टैम्प कलेक्शन वाली बात को तो मैं बिल्कुल नहीं मानूंगा, क्योंकि मेरे दादाजी भी स्टैम्प कलेक्ट करते थे, वो तो इतने बढ़िया शहर में रहते थे, उसका नाम है गेलिसबर्ग इलिनॉइस, वहाँ वो रहते थे, उनकी मज़ेदार ज़िंदगी थी, बहुत पुराने ज़माने की बात है, world war one, world war two कुछ भी नहीं हुआ था, इतने मज़े से वो ज़िंदगी जीते थे, वो भी तो स्टैम्प कलेक्ट करते थे, उन्हें क्यों भागना था रियलिटी। इनफैक्ट कहता है अमेरिका के प्रेसिडेंट रूजवेल्ट, जो इतने लॉजिकल, इतने ही भैया प्रेसिडेंट है तो समझ लो ना कितने अच्छे इंसान होंगे वो, कितने दिमाग से स्ट्रांग होंगे, कह रहा वो भी जो है स्टैम्प कलेक्ट करते थे, तो भाई साहब क्या उनको भी क्या रियलिटी से भागना था। तो इसको अपने दोस्त की बात पे यकीन नहीं होते, तो अपने दोस्त को ही पागल कहता है कि भाई ये पागल है, मैं तो गया था Third Level पे। कहता है अच्छा चलो रीडर्स मैं तुम्हें बताता हूँ, मैं गया था Third Level पे, अब तुम सुनो मेरी कहानी और तुम बताओ क्या हुआ होगा। तो हमें बताता है कि देखो मैं चार्ली हूँ, मैं थर्टी वन ईयर्स का हूँ और एक दिन की बात है, मैंने पहन रखा था टैन गैरबडाइन सूट, ऐसे ऐसे कपड़े का, गार्बडाइन कपड़े का टैन कलर का सूट मैंने पहन रखा था, हैट लगा रखी थी, हैट पे एक जो है एक डोरी बंधी हुई थी फैंसी सी। कह रहा मैं घर आ रहा था ऑफिस से, मुझे थोड़ी लेट हो गई थी, मेरे को ये था जल्दी जाऊँ घर पे, लूजिया ने अच्छा सा खाना बनाया होगा, घर जाके मस्त सा खाना खाऊंगा, तो मुझे लेट हो रही थी, तो मैंने सोचा कि यार बस से नहीं जाता, बस में बहुत जाम मिलेगा, ट्रेन से चला जाता हूँ। तो ट्रेन से जाने के लिए मैं ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन गया। अब क्या ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन से जब मैं फर्स्ट लेवल पे पहुंचा, फर्स्ट लेवल पे नॉर्मल ट्रेनें चलती हैं, फिर मैं उतरा सेकंड लेवल पे, सेकंड लेवल पे सब अर्बन ट्रेन चलती है जो शहर के किनारों तक जाती हैं। तो मुझे सेकंड लेवल पे जाने के लिए मैं जो है दूस-, दूसरी सीढ़ी उतरा और कह रहा मेरे सामने एक डोरवे सा आया, ठीक है, एक, एक ट-, मतलब कि एक दरवाज़ा सा खुल रखा था। कह रहा मैं उस दरवाजे में एंटर करा और जैसे ही मैं उस दरवाजे में एंटर करा तो एक रास्ता लेफ्ट की तरफ को मुड़ने लग गया और लेफ्ट की तरफ को मुड़ने लगा वो रास्ता। मैं उस लेफ्ट रास्ते पे गया तो ऐसा हो गया मैं एक टनल से मैं एंटर कर गया, ठीक है, और वहाँ पे आसपास में कोई भी नहीं था, तो मुझे लगा मैं खो गया हूँ।
और कहता है ये मेरे लिए नई बात नहीं है, मैं कई बार ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में ना खो चुका हूँ। तो ये कई बार ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन को यूज़ करता है ट्रेन के लिए, बट ये खो जाता है, बहुत बड़ा है गाइस ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन। तो कह रहा मुझे लगा मैं खो गया हूँ, नई बात नहीं है। एक बार पहले क्या हुआ था, एक बार ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में एक टनल में घुसा, वहाँ खो गया और पता है कहाँ बाहर निकला, टनल से बाहर निकला एक बहुत बड़े होटल की लॉबी के अंदर। ठीक है, कह रहा फिर एक बार मैंने गलती से एक टनल पकड़ लिया था, वहाँ से मैं अपने घर से बहुत दूर एक ऑफिस की बिल्डिंग के अंदर बाहर निकला। तो मतलब इसे लग रहा है, कहता है कि मैं इतने सारे टनल्स है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में, पता नहीं कब कहाँ कौन से रास्ते पे मैं चला जाऊँ। और इसको मनी मन लगता है कि ये जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है इतना बड़ा, ये अपने जो है ज़मीन के नीचे अपने पास से नए टनल्स खोल रहा है। जैसे पेड़ की जड़ें होती हैं ना, जैसे वो स्ट्रेंजर थिंग में डेमोगॉर्गन ने नीचे पूरे गुफ जो है पूरे टनल्स बना ली थी सिटी के। तो इसको लगता है कि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन स्टेशन खुद से ही नए नए रास्ते बना रहा है, कभी कहीं जाएगा वो रास्ता कहीं जाएगा। तो कहता है ये इमेजिनेशन मैंने अपने दोस्त को नहीं बताई है, साइकियाट्रिस्ट फ्रेंड को, वरना उसे तो मैं पागल ही लगूंगा। तो मैं इस टनल पे चल रहा था। अब टनल क्या कह रहा, बड़ा अंधेरा टनल में, अब सामने से मुझे लाइट दिख रही, ठीक है, और कह रहा कोई भी नहीं था टनल में, सिर्फ मुझे मेरे पैरों की आवाज़ें मेरे कान में सुनाई दे रही थी और चलता रहा। मैं कहा कोई नहीं, टेंशन की बात नहीं है, पहुंच ही जाऊंगा कहीं ना कहीं। सो, अब चार्ली टनल में से बाहर निकल के एक जगह पे पहुंचता है। अब इसे लगता है सेकंड लेवल ही है, बट जब ये ध्यान से देखता है तो ये हैरान हो जाता है, कहता है ये क्या चक्कर है भाई, ये तो बहुत डिफरेंट सा लग रहा है। यहाँ पे जब मैं ये जगह पे पहुंचा, यहाँ पे जो टिकट विंडोज़ थी वो बहुत कम थी। हमारे यहाँ पे टिकट विंडोज़ बहुत सारी होती है क्योंकि इतनी पॉपुलेशन है। और यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन सेंटर था वो लकड़ी का बन रखा था। भाई साहब ये क्या हो रहा है? और फिर इसका ध्यान जाता है कि वहाँ पे लोगों के ऊपर कि ये किस टाइप के लोग बैठे हुए हैं। यहाँ पे इंफॉर्मेशन सेंटर के अंदर भी अजीब से अलग कपड़े पहने हुए लोग बैठे हुए थे। एक आदमी बैठा हुआ था जिसने हरे रंग का चश्मा और स्लीव प्रोटेक्टर्स पहन रखे थे, जो इसके ज़माने में लोग नहीं पहनते।
एंड
फिर ये नोटिस करता है लाइट्स को, कहता है यार लाइट ना फ्लिकर कर रही थी, वो लाइट जो थी इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाली नहीं थी, गैस लाइट लग रखी थी जो गैस से जलती है लाइटें। और फिर वहाँ कोने में देखता है कि पान थूकने के लिए भैया ब्रास के बर्तन रखे हुए थे, बाउल्स रखे हुए थे, उसके अंदर लोग जो है स्पिट कर सकते हैं। और बड़ा हैरान कि भाई साहब मैं कहाँ पहुँच गया हूँ। एक आदमी को देखता है वो इन्फॉर्मेशन बूथ में बैठा होता है, उसने हरे रंग का चश्मा लगा रखा था और स्लीव प्रोटेक्टर्स पहन रखे थे, कपड़े ऐसे थे इस ज़माने के लोग तो नहीं पहनते चार्ली के ज़माने के। वहीं इसकी नज़र पड़ती है एक आदमी पे, देखते भाई ये आदमी की वजह से कुछ चमकता हुआ सा कुछ दिखता है उसके हाथ में। तो उसने क्या करा था, उसने अपनी पॉकेट के अंदर से, वेस्ट पॉकेट के अंदर से एक सोने की घड़ी निकाली थी। ये हैरान हो जाता है भैया कहाँ पहुंच गया हूँ मैं। और फिर देखता है कि यहाँ पे जितने भी लोग थे उन्होंने मूछें रखी हुई थी, बड़ी बड़ी साइड बंस रख रखे थे, और कपड़े कैसे पहन रखे थे, बटन वाले, चार बटन वाले कोट पहन रखे थे। और एक लेडी को देखता है उसने मटन स्लीव्स वाली जो है टॉप पहन रखा था, हाई बटन शूज़ पहन रखे थे। कपड़े और पहनने का तरीका सबका ऐसे था जैसे एटीन नाइन्टीज़ के ज़माने का फैशन था। तो इसे देख के अब लगता है भाई कुछ तो मांझ रहा है, कुछ तो हो गया है यहाँ पे। तभी इसकी नज़र पड़ती है ट्रेन के ऊपर जो पीछे खड़ी थी, वो करियर एंड आइज लोकोमोटिव, यानी कि वो ट्रेन कौन सी थी भैया, स्टीम इंजन वाली ट्रेन थी वो।
खड़ी थी।
जो कोयले से चलती थी, जो वो थॉमस वाले से आता था ना बचपन में कार्टून उस पर। तो अब उसे लगता है भाई कुछ तो गड़बड़ हो गई है, मेरे ज़माने में तो ये ट्रेन ही नहीं होती है, इलेक्ट्रिक ट्रेन ही होती है, अब ये कहाँ मैं पहुँच चुका हूँ, क्या हो रहा है। एंड then वो सोचता है कि भैया मैं काम करता हूँ, क्योंकि समझदार तो था ना, मैं यहाँ पे ना न्यूज़पेपर था होता है एक जगह पे न्यूज़पेपर बिक रहा था, तो ये सोचता है कि जाके न्यूज़पेपर देखता हूँ, पता चलेगा कौन से डेट में हूँ, कौन से ईयर में हूँ। सो now Charlie जाता है न्यूज़पेपर वाले पे और न्यूज़पेपर वाला एक बॉय होता है, वो उसको न्यूज़पेपर दे देता है। अब वो न्यूज़पेपर कौन सा था गाइस, वो न्यूज़पेपर था द वर्ल्ड, और द वर्ल्ड चार्ली के ज़माने में तो अब जो है बिकता ही नहीं है, ना ही छपता है, बहुत समय पहले बंद हो चुका है। तो चार्ली उस पर डेट पढ़ता है, उस न्यूज़पेपर पे डेट लिखी थी जून 11 1894, यानी कि यहाँ पे भाई साहब चार्ली को समझ में आता है भाई मैंने कर लिया टाइम ट्रेवल, और उस न्यूज़पेपर में प्रेसिडेंट क्लीवलैंड की जो है खबर छपी हुई थी। तो अब इसको प्रॉपर समझ में आ जाता है कि मैंने टाइम ट्रैवल कर लिया है और मैं पहुंच चुका हूँ एटीन नाइन्टीज़ के ज़माने में। अब नॉर्मल इंसान होगा भाई साहब वो डर जाएगा, ये नहीं डरता, इसके दिमाग में जलती है बत्ती, और ये सोचता है क्योंकि तुम्हें पता ही अपनी लाइफ से परेशान ही था, रियलिटी से ये परेशान है ही ऑलरेडी, तो ये सोचता है क्यों ना मैं चला जाऊँ यहाँ से ट्रेन पकड़ के एक शहर जिसका नाम है गेलिसबर्ग इलिनॉइस। तो ऐसा दिखता था कुछ गेलिसबर्ग इलिनॉइस, इसके दादाजी भी यहीं रहा करते थे। तो ये सोचता है यार मैं क्या करता हूँ, ये 1894 है तो मैं गेलिसबर्ग इलिनॉइस की ट्रेन पकड़ लेता हूँ, एक टिकट लेता हूँ अपने और अपने वाइफ के लिए, दोबारा आऊँगा और हम गेलिसबर्ग जाएंगे। गेलिसबर्ग बहुत सुहाना शहर है, वहाँ पे लोग ना अपनी लाइफ को पूरा फुल ऑन एंजॉय करते हैं, अपने घरों के बाहर उनके गार्डन है, शाम को सब गार्डन में बैठ के गाने गाते हैं, लेडीज़ जो है पंखे बनाती है हाथ से बन झलने वाले, और आदमी बैठ के सिगार पीते हैं, पड़ोसी एक दूसरे के दोस्त होते हैं और बहुत एंजॉय करते हैं अपनी लाइफ को। और सोचता है ये तो ज़माना भी इतना बेहतरीन है, अभी वर्ल्ड वॉर वन होने में भी बहुत साल है और वर्ल्ड वॉर टू होने में भी बहुत साल है, तो कोई टेंशन नहीं, कोई जो है प्रॉब्लम नहीं, तो मैं भैया मेरी तो लाइफ सेट हो जाएगी, जल्दी से जाता हूँ टिकट विंडो पे, दो टिकट खरीदता हूँ, वाइफ को लेकर आऊँगा और हम जाके शांति से गेलिसबर्ग सेट हो जाएंगे। तो फिर ये पहुँचता है टिकट विंडो टिकट विंडो पे। अब टिकट विंडो वाला जो आदमी था चार्ली को देख के थोड़ा हैरान होता है, क्योंकि भाई चार्ली ने कपड़े कैसे पहन रखे थे नए ज़माने के, वो चार्ली की टोपी पे जो फैंसी हेडबैंड बना हुआ था उसको देख के काफ़ी ऐसे शक्ल बनाता है। तो चार्ली अब उसको कहता है जी मुझे गेलिसबर्ग इलिनॉइस की दो टिकट दे दो भाई साहब। तो वो आदमी फेयर कैलकुलेट करता है और चार्ली को बताता है इतने पैसे लगेंगे। तो चार्ली जेब में से पैसे निकाल के दे देता है कि भैया ये लो पैसे। और तब वो आदमी को आता है गुस्सा और उसको देख के कहता है you trying to skin me, तुम मेरा पागल बनाने की कोशिश कर रहे हो, और that ain't money, ये पैसे नहीं है उसको कहता है। अब चार्ली को समझ आता है अबे यार ये मैंने क्या करा, ये तो एटीन नाइन्टीज़ है, यहाँ पे हमारे वाले नोट थोड़ी चलेंगे। तो ऐसे ना नोट बदलते रहते हैं, तो उसके पुराने ज़माने में नोट अलग टाइप के थे एटीन नाइन्टीज़ के, अब चार्ली के ज़माने के नोट अलग थे। तो कह रहा मैंने पैसे वापस रखे और मैं वहाँ से भागा, क्योंकि कह रहा है एटीन नाइन्टीज़ की जेल अच्छी नहीं है, जेल आपकी <laughs> जेल तो और बुरी है पुराने ज़माने की, तो मुझे जेल तो नहीं जाना था। सो मैंने सोचा अभी भाग जाता हूँ, फिर कभी यहाँ पे वापस आऊँगा। So let's come to next day. क्या करता है चार्ली, चार्ली का ऑफिस होता है ख़त्म। चार्ली का जब ऑफिस ख़त्म हो जाता है तो चार्ली पहुँचता है एक उस जगह पे जहाँ पे ना पुराने नोट बदल के दे दिए जाते हैं।
वहाँ पे ये क्या करते हैं, इसके बैंक में तीन सौ डॉलर थे, आज तक की सेविंग्स थी इसकी। ये तीन सौ डॉलर के नोट बदलवा लेता है पुरानी करेंसी से, एटीन नाइन्टीज़ वाली करेंसी से। इसको बदले में सिर्फ दो सौ डॉलर ही मिलते हैं, बट कहता है कोई बात नहीं, कोई नुकसान का मेरा यहाँ पे जो है सौदा नहीं हुआ है। नुकसान इसलिए नहीं क्योंकि 1894 में गिलिसबर्ग में बहुत महंगाई तो थी नहीं, सब कुछ इतना सस्ता था, अंडे भी इतने सस्ते मिलते थे, ब्रेड भी इतनी सस्ती मिलती थी, तो मैं और लूजिया तो बहुत मज़े में सेटल हो जाएंगे। और पैसे टिकट के लिए भी रख लेता है अपनी जेब में। And then Charlie third level ढूंढता है, ढूंढता है, ढूंढता है। अब चार्ली रोज जाता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे, ऑफिस से वापसी पे, ढूंढता रहता है, ढूंढता रहता है, बट इसे कभी Third Level मिलता ही नहीं है। अब इसकी वाइफ ने इसे मना कर दिया कि भाई तू Third Level ढूंढने मत जा, अपनी वाइफ को ये सब बताता है। और फिर कुछ दिनों बाद अचानक इसे पता चलता है कि इसका जो दोस्त है, जो साइकियाट्रिस्ट है, वो कहीं गायब हो गया, उसकी गायब होने की खबर इन लोगों को मिलती है, ठीक है। अब दिन बीतते जाते हैं, अब चार्ली को Third Level तो मिला नहीं, तो ये अपना स्टैम्प कलेक्शन करना शुरू कर देता है। सो, अब चार्ली करता है स्टैम्प कलेक्शन, इसका साइकियाट्रिस्ट दोस्त भी गायब हो गया है, तो अब स्टैम्प कलेक्शन करके ये अपना टाइम पास करता है। फिर अब बताता है चार्ली कि एक दिन मेरी लाइफ में कुछ ऐसा हुआ कि अब तो मेरी वाइफ भी मेरे साथ चल के रोज़ Third Level ढूंढती है, तो भाई अब ऐसा क्या हुआ था ये बताती हूँ। तो एक दिन क्या होता है, चार्ली अपने फर्स्ट डे कवर्स देख रहा होता है ना। फर्स्ट डे कवर क्या होता है, तो देखो फर्स्ट डे कवर मतलब होता है स्टैम्प, पता है तुम्हारे को, ये जो पोस्ट के लिए जो स्टैम्प लगते हैं, तो जब भी कोई नया स्टैम्प लॉन्च होता है तो जो लोग स्टैम्प कलेक्ट करते हैं उस स्टैम्प को खरीदते हैं, खाली एनवेलप पे लगाते हैं और अंदर खाली पेपर रख के खुद के एड्रेस पे ही भेज देते हैं कि उनके पास वो स्टैम्प आ गया जो पहले दिन पे लॉन्च हुआ है। ये होता है फर्स्ट डे कवर। उसके अंदर जो पेपर लिखा जाता है उस पर कोई कुछ लिखता ही नहीं, क्योंकि खुद को क्या लेटर भेजोगे। तो फर्स्ट डे कवर देख रहा था, उसके दादाजी से कलेक्शन चलता हुआ है हमारे चार्ली का, उसके दादाजी का कलेक्शन भी उसके पास ही है स्टैम्प का, और अब इसका भी कलेक्शन है। तो ये उस सारे कलेक्शन के फर्स्ट डे कवर देख रहा था, और वो फर्स्ट डे कवर देखते हुए इसके हाथ में एक एनवेलप आता है फर्स्ट डे कवर का, जो पहले कभी वहाँ पे नहीं होता था। उस एनवेलप पे डेट लिखी थी जुलाई 18, 1894, और वो चार्ली के ग्रैंडफादर के गेलिसबर्ग वाले घर पे आया हुआ था। तो ये कहते हैं यार आज से पहले तो ये मेरे डब्बे में था नहीं। उसको खोलता है और उसको पढ़ता है और इसकी लाइफ बदलने वाली थी ये लेटर पढ़ के। अब इसके एक दोस्त ने लिख रखा था, सैम ने, और इसने अपने उस सैम दोस्त को भी ये Third Level वगैरह के बारे में सब बता रखा था। अब सैम ने उस वो लेटर लिखा हुआ था और उसमें उसने बोल रखा था कि भाई चार्ली, मैं को तो Third Level पे एक दिन गया था, मेरे को Third Level की ट्रेन मिल गई और अब मैं Third Level पे जाके सेटल हो चुका हूँ। मैं यहाँ गेलिसबर्ग इलिनॉइस में रहता हूँ, यहाँ बहुत ही बढ़िया दुनिया है, मेरे बहुत सारे दोस्त बन गए, हम शाम को लेमनेड पार्टी करते हैं, गाने गाते हैं, मौज मस्ती करते हैं, ये लाइफ बहुत बढ़िया है गेलिसबर्ग इलिनॉइस में 1894 की। तू भी जल्दी कोशिश कर, इट्स वर्थ इट. तुम और लूजिया जल्दी से रोज़ Third Level ढूंढो और यहाँ गेलिसबर्ग मेरे पास आ जाओ, I am living peacefully here. ये लिखा हुआ था उस फर्स्ट डे कवर के अंदर। अब तुम ये सोच रहे होगे कि भैया ये कैसे उसके कलेक्शन में आ गया, तो भाई टाइम ट्रैवल वाली मूवी देख के जैसा पागल बनता है ना, इस चैप्टर में भी वैसा ही पागल बनने वाला है आपका कि क्या हुआ जब ये जो है चार्ली का दोस्त सैम वहाँ पहुँचा गेलिसबर्ग में ना, तो उसने वहाँ पे लेटर लिख के चार्ली के दादा के घर पे रखा हुआ एड्रेस पे लेटर भेज दिया, और वो बहुत समय से चार्ली के दादा के कलेक्शन में ही था, बट उसे आज तक क्यों नहीं दिखा, क्योंकि ये अभी टाइम ट्रैवल करके गया है, तो इसलिए समझ जाओ।
तो अब फाइनली चार्ली और लूजिया जो है रोज़ जो है ढूंढते हैं Third Level को, घूमते रहते हैं। और इन्होंने पता भी कंफर्म भी करा कि इनका जो दोस्त सैम था ना, उसने पता है क्या करा है, उसने 800 डॉलर जो है बदलवाए थे ओल्ड स्टाइल करेंसी के। तो इन्हें और कंफर्म हो जाता है कि कोई इनका पागल नहीं बना रहा है, और ये पक्का कर लेते हैं कि हाँ भाई जो मेरा दोस्त है वो तो जा चुका है Third Level पकड़ के ट्रेन गेलिसबर्ग इलियोनिस। तो इसको पता चल गया था, वो तो 800 डॉलर बदवा के लेके गया था। और अब इसके उस दोस्त सैम ने जो है अपना एक नया बिजनेस वहाँ पे लॉन्च कर दिया है, किसका, अनाज वगैरह का, क्योंकि उसका जो पुराना बिजनेस है वो वहाँ गेलिसबर्ग में चलने नहीं वाला था। एंड you know उसका पुराना बिजनेस क्या था सैम का, वो एक साइकियाट्रिस्ट था। तो भाई यही था चैप्टर का ट्विस्ट कि वो जो सैम जो वहाँ चला गया Third Level से ट्रेन पकड़ के गेलिसबर्ग इलियोनिस, वो उसका वही साइकियाट्रिस्ट दोस्त था जिसने चार्ली को पागल कहा था कि भाई तू परेशान है इसलिए तू Third Level पे गया है। तो भाई Sam is the psychiatrist friend and वो पहुंच गया ट्रेन पकड़ के गेलिसबर्ग इलियोनिस सेटल हो गया है और चार्ली और लूजिया को कह गया है कि तुम भी ढूंढते रहो, और ये दोनों हस्बैंड वाइफ अब Third Level ढूंढ रहे हैं। अब एट the end story खत्म होती है हमारी। अब आप सोचो कि क्या ये सब सच है, टाइम ट्रैवल सच में हुआ होगा या सिर्फ ये भी चार्ली की इमेजिनेशन है, चार्ली ने खुद ही एक लेटर लिख दिया होगा और कोई उसका साइकियाट्रिस्ट फ्रेंड होगा ही नहीं। सो इट्स अपॉन यू कि आप जो मर्जी सोचो। चलती हूँ, लेट्स एंड दिस वीडियो, मिलेंगे हम।